दोस्तों, दोस्त्नीओ, सहेलो, सहेलीो, मासातो, मारोतो, भाई और बेनो, कैसे हैं आप लोग? उमीद करता हूँ कैब सब लोग ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे, खेर केरियत से होंगे, और तो यार जहां भी होंगे, एंज्जॉय करें होंगे अपनी लाइफ को. असलाम लेकुम प्यारो मेरा नाम है कफली और आप देख रहे हैं तालीम का घर देखो यार तुमारा तो पता नहीं लेकिन मैं दुन्या घूमना चाहता हूं वो भी एक नहीं दो मरतबा एक फेमली के साथ दूसरा अगर ना भी हो तो खेरे लेकिन अगर हो जाए तो बढ़िया है दूसरा फ्रेंड्स के साथ मेरी सादगी देखो मैं क्या चाहता हूं बस दो मरतबा दुन्या घूमना चाहता हूं मैं सतके जावा अपने शायराना अंदास था वेस यार घूमते दोरान हमें हमेशा कुछ अच्छे लोग मिलते हैं तो कुछ बुरे लेकिन आज मैं आपको उन मुल्क के लोगों के बारे में बताऊंगा जहां पे ज्यादा तर लोग फ्रेंडली है और आप वहां पे ज्यादा सेफ और सिक्योर फील करोगे तो इंतजार किस बात का चलिए शुरू करते हैं अपना काउंडाउन दोस्तो थाइलेंड जिसको अकसर करके मुस्कान की जमीन कहा जाता है अबे सालो मुस्कान लड़की नहीं स्माइल वाली मुस्कान लेंड आफ स्माइल्स थाइलेंड वैसे भी एक यार इयरली टूरिस प्लेस है जिसकी वज़े से लोग वहां के कुछ हम बिलें लेकिन जो सबसे ज़्यादा फ्रेंडली लोग है वो थाइलेंड के बेंकोक और फुकेट सिटी में पाए जाते हैं नबर फूर्ड केनेडा यार केनेडा वाकि एक खुबसूरत मुल्क है वैसे नोर्दन अमेरिकन कंट्री है जैसे हम गर्मियों में नोर्दन एरियाज घूमने जाते हैं वैसे ही केनेडा भी एक बहुती फ्रीजिंग प्लेस है स्नोफाल तो जैसे इसे वरासद में मिली हुई है और इसी काम एंड कूल एट्मोस्फियर की वज़े से वहां के लोग भी काफी फ्रेंडली नेचर के हैं केनेडियन्स को Most Polite People of the Earth का खिताब नहीं मिला हुआ पर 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 इन्हें फिर भी Most Polite People on the Earth कहा जाता है जिसे हमारे याँ जर्दारी भुटो है नहीं फिर भी उन्हें बुलाया जाता है वैसे ही इनको भी Polite People का खिताब है नहीं लेकिन फिर भी बुलाया जाता है यह बड़िया था गुरू दोस्तों साउथ अफरिका का केप टाउन जो के तक्रीबन यूरपियन विजिटर से भरा हुआ होता है और मोस्ली यूरपियन वहाँ से खुश मिजाज और लुतिफ अंदोज होके निकलते हैं साउथ अफरिकन के फ्रेंली होने की वज़ा से वैसे सिर्फ केप टाउन ही नहीं बलके पूरा साउथ अफरिका ही यार फ्रेंली नेचर का है फिर भी यार ये याद रखना पांचों उंगलिया हमेशा बराबर नहीं होती वैसे जिनको समझ नहीं आया तो भाई तुम अब भी बूर गेरो वैसे यार मैंने फ्रेंली पीपल पे एक और वीडियो बनाए हुए उपर आए बटन पे लिंक आई ना हाँ वही और अगर चली गई तो टेंशन ना लो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक रखी हुए तो सुकून.com से ये वीडियो पूरी देखो और बाद में वो देख लेना नबर टू न्यूजिलेंड दोस्तों न्यूजिलेंड जिसे के कुदूरती मुस्कान से बना हुआ है समझगे ना वहाँ पे लोग काफी फ्रेंडली है लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि तुम आते जाते लोगों से उंगल करो या उनसे मस्ती मजाग करो ओवियसली भाई हर किसी का हर वक सेम मूड मजाग वाला नहीं होता लेकिन इनकॉंसिकेंस न्यूजिलेंड के लोग काफी हमबल है वैसे आज जो जो मुल्क फ्रेंडली मैंने सोचे थे वो तो है नहीं जैसे के पाकिस्तान, इंडिया, इरान या एक दो और चलो कोई नहीं शायद वाकई हम टूरिस के लिए अच्छे ना हो चलो इस पात का तफसरा हम किसी का भी और दिम करेंगे लेकिन जो आज की काउंडाउन लिस में दुनिया का फ्रेंडलिएस कंट्री है वो और अगर आप टूरिस बनके और ऑस्ट्रेलिया घूमने जा रहे हो तो भाई और क्या चाहिए वहां के लोग अच्छे इट्मोस्फियर अच्छा और तो और ऑस्ट्रेलिया घूमने के हिसाब से भी अच्छा तो भाई बस चल करो और हाँ टॉप वन पे भी यही है तो यार आज के लिए इतना ही तो दोस्तों आप सबको कैसे लगे वीडियो जवाब कमेंट में मुझे ज़रूर बताईगा और अगर यार वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत बुलिएगा हमारे चैनल तालीम के घर को और दोस्तों इसी के साथ अपने भाई को दीजे इजाज़त अला हाफिस